ओम शांति और नमस्ते आप सब श्रोताओं का आपका स्वागत है आपके ही यूट्यूब चैनल पर seek the soul the truth lies within में। और आज के ईश्वरीय वरदान में दो सौ तिरसठवें दिन के ईश्वरीय वरदान में परमपिता परमात्मा हमें क्या सिखाते हैं सुख शांति के लिए, आज इसको हम समझेंगे। बाबा कहते हैं सतोप्रधान स्थिति में स्थित रहे। सतोप्रधान स्थिति मतलब कि बिल्कुल पवित्रता, मन के अंदर बिल्कुल भी कोई शंका नहीं, कोई नेगेटिविटी नहीं, कोई इम्प्योरिटी नहीं, किसी के बारे में कुछ गलत ख्याल ना हो, दुनिया के बारे में कुछ गलत ख्याल ना हो। तो सतोप्रधान स्थिति में स्थित रहे सदा सुख शांति की अनुभूति करने वाले डबल अहिंसक भवा। अब हिंसा तो हम जानते हैं, मारपीट, वायलेंस, डबल अहिंसक क्या हो गया इसमें, ये भी हम जानेंगे। तो परमपिता परमात्मा कहते हैं सदा अपने सतोप्रधान संस्कारों में स्थित रहे सुख शांति की अनुभूति करना, पहले रहना और फिर उसमें करना, ये सच्ची अहिंसा है। तो अगर हम सतोप्रधान स्थिति में हम पवित्र सोचते हैं, पवित्र बोलते हैं, पवित्र कर्म करते हैं, तो वो होगी अहिंसा। नई डेफिनेशन अहिंसा की। हिंसक अर्थात जिससे दुख अशांति की प्राप्ति हो। तो हम सोचते थे सिर्फ मारना पीटना किसी को वो ही गलत है, लेकिन परमात्मा कहते हैं, आज डेफिनेशन चेंज कर दी परमात्मा ने। बाबा कहते हैं, परमपिता परमात्मा गॉडफादर कहते हैं कि अगर आपने किसी को दुख अशांति दी तो वो भी हिंसा है। तो चेक करो कि सारे दिन में किसी भी प्रकार की हिंसा तो नहीं करते। सोचिएगा जरा, यदि कोई शब्द द्वारा किसकी स्थिति को डगमग कर देते हो तो यह भी हिंसा है। अगर हम अपने शब्दों से अपशब्द कहकर के किसी को दुख पहुंचा देते हैं, किसी को गलत कहते हैं, किसी को नीचा दिखा देते हैं, किसी को बुरा दिखा देते हैं, किसी की गलतियों को बार बार उसको दिखाते हैं, उसको उसका ही आईना बार बार दिखाते हैं कि वो दुखी हो जाए आत्मा आपसे, तो परमात्मा कहते हैं वो भी हिंसा है। तो ऐसी आत्माएँ शरीर कैसे छोड़ेंगी? दुखी होकर के तड़पते तड़पते छोड़ेंगी, क्योंकि उन्होंने औरों से दुआएँ नहीं कमाई हैं, बददुआएं कमाई हैं। तो आप सोच लीजिए आज से ही औरों के लिए नहीं, औरों को ठीक करना हमारा कार्य नहीं है, हमें अपने आप को ठीक करना अपना कार्य है। क्योंकि लास्ट के समय में आपको बस यही चीज़ की, एक ही चीज़ की आपको बहुत बड़ी गिल्ट बोलो या दुख होगा आपको, वो ये रहेगा कि काश मैंने अपने ऊपर फोकस किया होता और को छोड़ दिया होता उनके हाल पर, क्योंकि मैं भगवान तो नहीं हूँ, मैं किसी को चेंज करने वाला तो नहीं हूँ, और मैंने किसी का ठेका लेकर नहीं रखा है कि उसको चेंज करते हैं। सबसे आसान काम क्या है? अपने आप को चेंज करना, औरों को नहीं करना। तो औरों के ऊपर अपना समय, अपनी एनर्जी वेस्ट करके आप अपने कर्म खराब ना करें, आप अपनी शक्तियां ना खराब करें और साथ ही साथ हिंसा ना करें। तो परमात्मा कहते हैं यदि कोई शब्द द्वारा किसकी स्थिति को डगमग कर देते हो, स्थिति मतलब कोई खुशी में है, कोई अपने तरीके से काम कर रहा है, अपनी बुद्धि के अनुसार काम कर रहा है, लेकिन आप अगर उसको अगर आप गलत बोल करके, उसको गाली कर करके, उसको ऊँचा नीचा बोल करके अगर उसकी स्थिति डगमग करते हो, उसकी खुशी की स्थिति से उसको हिलाते हो, तो वो भी एक हिसाब किताब बन जाता है आपका दुआएँ कमाने का करते हो, तो यह भी हिंसा है। दो, यदि सेकंड पॉइंट, यदि अपने सतोप्रधान संस्कारों को दबाकर, अगर आपने सतोप्रधान संस्कार को दबा दिया कि भैया ये सिचुएशन में मैं स्वीटली बात नहीं करूँगा या मैं अच्छे से बात नहीं करूँगा, मैं अभी इसको दिखाता हूँ इसकी जगह क्या है, इसको मैं समझाता हूँ, इसको मेरे को डांटना पड़ेगा, इसको चिल्लाना पड़ेगा, तो आपने सतोप्रधान स्थिति को छोड़ दिया। तो यदि अपने सतोप्रधान संस्कारों को दबाकर दूसरे संस्कारों को प्रैक्टिकल में लाते हो, मतलब कि दूसरे संस्कार कौन होंगे, एक हो गए सतोप्रधान सतयुगी संस्कार, उसके ऑपोजिट हो गए कलयुगी संस्कार, तो जिसको कहते हैं तमो प्रधान संस्कार को लाते हो, तो ये भी हिंसा है। इसलिए महीनता में जाकर महान आत्मा की स्मृति से डबल अहिंसक बनो। तो ये सोच लीजिएगा, हिंसा हम सिर्फ सोचते थे किसी को थप्पड़ मार दिया, चाकू से किसी को मर्डर कर दिया, वही परमात्मा ने कहा है किसी को दुख देना, किसी को किसी की खुशी की स्थिति को डगमग करना। कोई संतुष्ट है और उसको आप असंतुष्ट कर दो कि अरे तुम तो अभी तक इधर ही पहुँचे हो, तुमने लाइफ में कुछ किया ही नहीं है, तुमने तो आगे बढ़ना चाहिए था, ये भी करना, उसको दुख पहुँचा देना। वो संतुष्ट आत्मा है, लेकिन आपकी असंतुष्टता के कारण, जो कि हमने कल डिस्कस किया था, आपने किसी और को असंतुष्ट कर दिया, तो वो भी है आपने हिंसा कर दी। तो परमात्मा चाहते हैं कि हम किसी की स्थिति को डगमग ना करें, किसी को सुखी या खुश देखते हुए कई लोग उनको हिलाते हैं क्योंकि वो अंदर से खुश नहीं होते, संतुष्ट नहीं होते, और को भी हिला देते हैं, और को भी डगमग कर देते हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ी हिंसा है। उन आत्माओं का हशर क्या होगा लास्ट में, किस प्रकार से वो दुख देते देते औरों को खुद दुखी होकर के शरीर छोड़ेंगी, बीमारियों से शरीर छोड़ेंगी। तो आज के ये ईश्वरीय वरदान, अगर आपको लगता है कि ये एक आपके लिए भी परमात्मा के द्वारा दी गई चेतावनी है कि बच्चे संभल जाओ, तो आज आप भी अपने आप को चेंज करें। और मैं तो इस चीज़ में लगा हुआ हूँ काफ़ी सालों से, लेकिन चेंज करना आसान नहीं है, लेकिन जब समझ आ जाए तो आहिस्ते आहिस्ते करके चेंज होते जाते हैं हम। तो आपका दिन शुभ हो, आप स्वस्थ रहें। ओम शांति।